अपने कारनामों बोलेकर चर्चा में रहने वाली रिवाडी पुलिस का एक नया कारनामा उस वक्त सामने आया जब पुलिस ने दो दिन की मासूम की सामाने मौत को हत्या बता कर मात्य सोला घंटे में ही उसका फैसला कर दिया और पुलिस कप्तान का हवाला दे कर बेकसूर लोगों पर इसकदर दबाब बनाया की आनन फानन में उन्हें अधाई लाक रुपे दे कर अपना पीछा छुडवाना पड़ा इतना ही नहीं पुलिस ने इस मामले में यह जानने तक की जहमत नहीं उठाई कि आखिर मासूम की यह मौत सामाने है यह फिर इसकी हत्या हुई है जी हां हम बात कर रहे हैं रिवाडी के दिली रोडिस्तित अबे सिंग चौक की जहां राजस्तान के कुछ अप्रवासी मजदूर जुग्गी डालकर वर्षों से रह रहे हैं गत 8 सितंबर की रात को एक जुग्गी में दो द के एक यूवक के पैर के नीचे दबने से मासूम की मौत हो गई है सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी यूवक सहीत कलौनी के कुछ लोगों को ठाने में बुला लिया और पुलिस कप्तान का हवाला देते हुए आरोपी यूवक वा कलौनी के कुछ ल उससे बिजली चोरी होने के कारण आए दिन उनके घरों में लगे बिजली उपकरन जल जाते हैं जिसे लेकर वे बिजली निगम के स्थानी अधिकारियों से लेकर विजिलेंस अधिकारियों तक शिकैत भी कर चुके हैं लेकिन प्रशासन इस मामले में पूरी तरह आँखे गठा है और घटना के वक्त भी अचानक बती गुल हो जाने के कारण वे यहीं देखने गए थे वहीं अब जुगी के लोग भी यह मान रहे हैं कि मासूम की मौत यूवक के पैर के नीचे दबने से ना होकर उस पर लकड़ी गिरने से हुई थी और कलॉनी वासियों से रकम अब गिता जाहिर करते हुए मामले से पला जहारते नजर आ रहे हैं अब देखना यह होगा कि पुलिस इस मामले में दोशी लोगों के खिलाफ क्या कारवाही अमल में लाती है या फिर मामले को ठंडे बस्ते में डाल दिया जाएगा रिवाडी से अजियत्री की टीवी नियूज नमाले डिम लाइट आती है ऐसी प्रोब्लम है तो वह आने के बाद में उसके आते पहली वो दड़का तो दो दिन पहली जाएग दो गंटा पहली से मरा वा था और शिर उसका कर दिया रोना पीटा सुरू किसका बच्छा था यह बच्छा था यह बच्छा था बबभु ल लिए गया था यह साथ कुण कई और फिर थाना में जाकर उसकी रों कंपलेट कर वाली जितना भी मैं हम जुग्या में था सब जाके वहां पर देख कर जब मैं वापिस आया तो रात को उसकी इंटी आई पता नहीं कूण सी आई वो बोली बचे अपने घर में बैटके पैस कर लिए 100.000 रुपए में वो पैसे दिने के बाती सुबह रहे पैसला अपने हाथ में देते ही पैसा लेना सुबह गया था हम जुग्या मिलके सारा उसके साथ और सारा अंगोटी दसकत किया और वो पैस उसमें दिलवाया 100.000 रुपे लेकर घर पर आगे गर उने के बाद मे जब इसको बेजना था ता बगणा था असको लाग रुपआ क्हाना था जो मनिम्बर था ऊसका नाम कालु हुआ जिसका फेसला कर वाए गयृ कालु कौं है एक रिता मेर्ट वही बागडी ही जे लाद रख लроб्ड़ जर पारा की लिए लाग रेख предлаг venue और जिसका बचा मराता उ भेसल लेने का शक्रम उसका नाम लगा दिया। तो लागरी प्या हुएं कोई जादा ले लिया Dagasiya कि हमना फेसला करवाया जो यह करवाया जो ऐसा करकर उसने लागण प्यार रख लिया हुसको रात लिया उसको हम पर्पकालिया लपड़ा हों गया तो कून सुड़ाएगा मारें पैसे का लेंट जा जा के प्रविल्मों दो उसका कोई प्रोब्लम नहीं है कोई केस दर्जे नहीं किया पुलिस ने केस किया था रात को रिपोर्ड लगोर था रेगे तो वह सुबहर रहे जाकर हमने बोल दिया यह जोग्यावलोंने बोल दिया कि अध़ु कह जब पहुतला हो गया बढ़ाएंगे बात को जाकर हमारा केस वापश ले लेंगे और अपन जब वहां गया था ओम परकास पासर ओम परकास आई हो था इसको आजी शीक नो बजे इन्होंने जोगी जोपड़ेवारों ने तार लगा रखे थे जो हमरा ट्रांसपार्मर है उसकी वज़े से हमारे गरों में लाइट नहीं रहती है और जो भी उपकरना है दूसरे तीसरे फुख जाते हैं गड़ी मोले के तीन चाफ लड़के थे वो जाकर उन तारों को अटाने के लिए तो वहां उन्होंने जाते ही जगडा शुरू कर दिया जैसे जगडा सुरू होगा तो मेरे को सुनाई पड़ा मैं भी वहां पर चला गया वहां गया तो वहां जाते ही यह जितने जोगी जोपड़े वाले ते सारे इखटे होगे और बोलतार नहीं आटाने देंगे। मैं बोला भाई इसके हमने कम्प्लेंड विजिलेंस में की हुई है और SDO रिवाडी को भी की हुई है लेकिन आज तक उसको पर कोई एक्षन ही नहीं हुआ। वो तार वगरा लेकर के हम अपने घर आ गए तकरीबन एक गंटे के बाद ये पुलिस स्टेशन में पहुचे है या फोन किया है पुलिस की गाड़ी आ गए उन्होंने आकर के घर में बैर मारी मेरे को बाहर बुला लिया बुला आपने ऐसे इसे कर दिया इनका बच्चा मार तो मैं बोला हम जोगी जोपने गए नहीं ना हमारे को इनका बच्चों का कुछ पता है तो पुलिस वाड़े बोले आभी गाड़ी में बैठा और पुलिस स्टेशन में पहुंचे रात को करीब ये बात है पूने दस दुजे की और जैसे वो पहुंचे हैं तो वहां जाकर इस लड़के के पाउंक निचा को बच्ची मर गए उसके बाद उन बोला ये तो 302 का केस मनेगा और इस बच्चे को अंदर रखो बाके आप लोग सुबह कला कर गया आठ बचे अपर रिपोर्ट कर देना हम अपने घर आगे तो जैसे घर आए तो दूसरे बिनाम सुबह सा लाक रुपया दो नहीं तो हम कारवाई कर रहेंगे उपर जाएंगे और ये बताएंगे का हारी बच्ची को इनोंने मार दिया अब मजबूरी में क्या करते क्योंकि चार बच्चों की लाइट का सवाल था तो मैंने बोला वे ठीक है तो वहां पर जो एक्स ये चेर मैन है विजेराओ वो उसका मतलब खास रोल था उसमें वो पैसे लिए और लेकर के वहीं बैठ करके उनमें डिस्टिबूट कर दिया अब वो पैसा लेकर के वहां से आगे और उन्होंने जो कागज पर लिखके दिया था जो मैने आप लोगों कागज दिया है उसके मुताबिक प और वो लेकर के यहां से जगे चोड़ के बाग है जुगि चोड़ गया जुगि चोड़ के चला गया है और अब लगातार रिपोर्ट कर रहा हूं रिटन में कर दिया और बरबल ही कर दिया लेकिन आज तक हमारी सुनाई कहीं भी नहीं है अनिल राव यहां जुग्गियों के अंदर बता रहे हैं बच्चे की मौत हो गई थी और उस पे काफी अंगामा हुआ क्या पूरा मामला है पहले की मरी हुई थी वहां जाने के बाद यह लोग पकड़के लेकर चले गए एक लड़के पहात रखा जुग्गिवाड़ोंने की इस लड़के पैर रखा है तो चार-पांस लोगों को पकड़के लेकर गए मैं खुद थाने में गई हूं मैं अपना व्यान देख कर आई ह अपना नाम लिपा के वहां पर लेकिन उन लोगों ने उस लड़के को पकड़ लिया सब को भेज दिया राच को बारा साड़े बारा बजया में आए जुप्यों में जो एक लड़का जो पकड़ा था लाली उसकी सास ने काफी हंगामा किया मैं पैसे दूंग ये दूंगी विजे राव चेर्मेर बीच में आया है उसकी सासके रुसकी दोनों की चाल थी उन लोगों ने धाईलाग में पैसला कर लिया आपने कितने पैसे पैसे पचास पचास जारु पर लिये हैं पैसे थाने में दिये गए हैं इधर जो गाड़िया जो खड़ी हैं गंडम हुई उदर पैसे लिए हैं सबसे पतास पतास जारू के लिए हैं अभी जेराव ने अपने हाथ में लिए हैं क्या कोई दवाव बनाया गया इसके लिए बस यह काया है कि अगर तुम फैसला नहीं करोगे तो यह जूगी बाले हैं यह आगर तक पहुंच जाएंगे और फिर तुमारे बक्ते तीन साल तक की सदा मिल जाएगी इनको अगर इनका कैरियर खराब हो जागा इससे बढ़िया तुम अपना फैसला कर लो कुछ भी नहीं रखा कोड़ काट में तो उसके बाद इन लोगों ने डाइलाग में फैसला कर लिया और बस यहीं बोला एसपी साथ खेती है कि इनको यहीं निम्तारा कर दो लोगों का जैसे बियो आपने एसपी से मुलाखात की इस बारे बे नहीं अभी नहीं हम कल जाने के सोच रहे हैं अब क्या कुछ मांगे परसाशन से आपकी परसाशन से मांगे यही है कि जब सारा मामला सामने आ गया कि वो लड़की मरी ने दूसरी बात उन्होंने जो लिखित में जो ब्यान लिया है न डाइलागर लेकर उन्होंने यह का है कि हमारी जोगी की लखड़ी गिर गई वो लखड़ी बच्ची के उतपर गिरी है और तब बच्ची मरी है जब बच्ची मरी ही नहीं किसी के द्वारा तो फिर इतना बड़ा अडंबर क्यों कि आ गया तो यह अडंबर करवाने वाले कौन से विजे राव चेर्मन साम से या उस लड़के की सासू थी मामले को थाने में समझोता कर दिया गया है रफादफा कर दिया गया है अगर संग्यान पे आता है तो क्या कुश करवाई हो यह वाले वाले इसलिए कराओ ने जलता है क्या है क्या है